Hello guys, welcome back. And आज की वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे कि blinkit के इंटरव्यू के क्या क्या क्वेश्चंस होते हैं और क्या क्या राउंड में क्या क्या पूछे जाते हैं। सो, ये जो वीडियो है ये मेरे किसी क्लोज फ्रेंड ने इंटरव्यू दिया था तो उसका एक्सपीरियंस था, और ये जो पोजीशन थी एस डी थ्री की थी और frontend रोल के लिए था, ठीक है, frontend लीड के लिए था ये पोजीशन। सो, जो पहला राउंड होता है इनका, वो बेसिकली जो फर्स्ट राउंड है, ये जो एचआर आपको सिलेक्ट करती है, उस फर्स्ट राउंड में आपका एक्सप्लोरेटरी राउंड होता है। तो इसमें बेसिकली आपके ने जो काम किया है उससे रिलेटेड आपको डिस्कशन करना होता है, सो that जो कंपनी की जो रिक्वायरमेंट है उसके साथ आपकी अलाइनमेंट सही है कि नहीं, मतलब जो कंपनी को चाहिए वैसा आपने काम किया है कि नहीं, वो टेस्ट करने के लिए होता है। तो बेसिकली ये राउंड एक घंटे का होता है और इसमें जनरल क्वेश्चन आपके रिज्यूमे से रिलेटेड पूछा जाता है कि आपने प्रोजेक्ट में कौन कौन से टेक यूज़ किए हैं, कौन कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ किए हैं, कौन कौन से लैंग्वेज यूज़ किए हैं, एंड क्या क्या आपने मतलब इश्यूज़ फेस किए, प्रॉब्लम फेस किए जिसको आपने रिजॉल्व किया है, कुछ आउट ऑफ द बॉक्स आपने कुछ ऐसा फेस किया होगा, उससे रिलेटेड डिस्कशन होता है। सो, इस राउंड के लिए मैं आपको एक सजेशन दूंगा कि इस राउंड में आप प्रोडक्ट वाइज ज़्यादा डिस्कशन नहीं करना, इस राउंड में आप ज़्यादा डिस्कशन टेक साइड से करना है कि टेक्नोलॉजी में आपने क्या क्या किया, कौन कौन सी फ्रेमवर्क यूज़ की। और एक दो क्वेश्चंस आपके ऐसे भी पूछे जा सकते हैं कि आपने दूसरे फ्रेमवर्क क्यों नहीं यूज़ किया, जैसे फॉर एग्जांपल आपने एंगुलर की जगह व्यू जे एस यूज़ किया, ऐसा क्यों किया, आपने तीनों फ्रेमवर्क में अगर काम किया हुआ तो तीनों में से बेस्ट कौन सा है, रिएक्ट क्यों आपने चूज़ किया। तो इनमें आपको इससे रिलेटेड आपको आंसर देने देना होगा और ये आपको पता होना चाहिए कि एंगुलर की क्या पॉजिटिव मतलब प्रो प्रोज एंड कॉन्स क्या होता है एंड रिएक्ट वगैरह, रिएक्ट एंड व्यू के क्या होते हैं। सिमिलरली आपका इसमें ये भी पूछा जा सकता है कि स्टेट मैनेजमेंट के लिए आपने जो Redux यूज़ किया उसकी जगह आपने कुछ और क्यों नहीं यूज़ किया, मोवैक्स वगैरह भी थे, काफ़ी चीज़ें हैं तो क्यों नहीं, तो ये आपको क्लियरली पता होनी चाहिए कि आपको क्या आंसर करना है। इसके बाद आपका जो अगर ये राउंड आपका सही गया और आपकी जो अलाइनमेंट वगैरह कंपनी के साथ मैच कर गई तो आपका एक राउंड शेड्यूल होगा, ठीक है। क्योंकि लीड राउंड है तो इसमें हो सकता है कि कोई एक्सपीरियंस बंदा हो जो या तो लीड पोजीशन में होगा या फिर जो लीड जो एक लीड ढूंढ रहा होगा, मतलब एक्सपीरियंस डेवलपर जो एक लीड चाह रहा होगा, कैसा लीड चाह रहा होगा उस हिसाब से वो इंटरव्यू लेगा। सो, इस राउंड में बेसिकली आपका नॉर्मल सा इंट्रोडक्शन होता है कि आपने क्या किया लास्ट कंपनी में, वैसा डिस्कशन आपका होगा, इंट्रो दोनों साइड से होता है। उसके बाद वो जनरल डिस्कशन होगा आपके projects के बारे में। फिर एक जनरल डिस्कशन होगा कि आपने कितने projects मतलब लीड किए हैं, कितनी टीम साइज़ थी। उसके बाद जनरल से टॉपिक्स के बाद कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो आपने रिज्यूमे में मेंशन किए होंगे। फॉर एग्जांपल अगर आपने Tailwind and style component use किया है तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है। अगर आपको कोई चूज़ करने को देगा कि टेलविंड एंड स्टाइल कंपोनेंट में से कोई एक एक अगर आपको चूज़ करना पड़े तो कौन सा चूज़ करेगा एंड क्यों चूज़ करोगे, उसके बारे में होना चाहिए।
फिर आपका हो सकता है कि सर्वर साइड रेंडरिंग और क्लाइंट साइड रेंडरिंग में आपको कौन सा बेस्ट लगता है और किस टाइप, फॉर एग्जांपल अगर ई कॉमर्शियल वेबसाइट बनाना है तो उसके लिए कौन सा यूज़ करोगे, सर्वर साइड रेंडरिंग या या फिर क्लाइंट साइड रेंडरिंग। सो इन दोनों में आपको डिटेल पता होना चाहिए। हाइब्रिड सॉल्यूशन भी होता है इन दोनों के बीच में, तो वो आपको एक्सप्लेन करना आना चाहिए। उसके बाद आता है क्रिटिकल रेंडरिंग पाथ का Optimization का स्कोप क्या है, आप कहाँ कहाँ पे Optimization कर सकते हो। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल आप सी एस एस में कर सकते हो, ठीक है, JavaScript वगैरह में भी है इस Optimization के। तो ये सब डिटेल में आपको जितना पॉइंट्स वाइज आप एक्सप्लेन कर पाओगे तो उतना अच्छा आपके लिए रहेगा। उसके बाद आपसे एक क्वेश्चन हो सकता है कि Redux और कॉन्टेक्स्ट एपीआई में कौन सा कब यूज़ करना चाहिए। For example context API small projects के लिए अच्छा होता है, Redux जो होता है लार्ज प्रोजेक्ट के लिए अच्छा होता है। और Redux क्या काम करता है, वर्किंग प्रिंसिपल्स क्या है, क्यों ज़रूरत पड़ती है, दोनों में डिफरेंस क्या है, किस प्रोजेक्ट के लिए आप क्या चूज़ करोगे, ऐसे क्वेश्चंस आपके और भी बहुत सारे बनेंगे, ठीक है। जैसे कि आपने अगर न्यू टूल्स यूज़ किए होंगे, Redux टूल किट यूज़ किया होगा, तो दोनों में डिफरेंस क्या है, एंड Redux टूल किट क्यों यूज़ करना चाहिए ओवर Redux, ये सब का आपको एक्सप्लेनेशन और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको uh, आना चाहिए। Immer algorithm and all that सारे क्वेश्चन हो सकता है। फिर आपके क्वेश्चन जाम बन जाएंगे Optimization से। तो Optimization में जैसे अगर आप React वगैरह यूज़ करते हैं तो क्या क्या Optimization टेक्निक है, वेब पैक लेवल पे आप कितना Optimization कर सकते हैं, वो सारे क्वेश्चंस आपके बन जाएंगे। फॉर एग्जांपल ट्री शेकिंग क्या होता है, ये सब कंसेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। एंड यूज़ मेमो, ठीक है, pure components, use call stack, ये सब मेमोआइजेशन के लिए जो चीज़ें यूज़ होती हैं, इन सब के बारे में आपको कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। हाई ऑर्डर फंक्शंस कैसे काम करता है, यूज़ इफेक्ट कैसे काम करता है, ठीक है, कस्टम हुक्स कैसे काम करते हैं, ठीक है, ये सब क्वेश्चन जनरल आपके बन सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका क्वेश्चन बनता है Performance में कि Performance आप कैसे सही कर सकते हो, Performance चेक करने के लिए आप क्या कर सकते हो। तो इसमें आपका आंसर जैसे डेव टूल्स वगैरह में आप Performance चेक कर सकते हो, डिफरेंट डिवाइसेस में टेस्ट कर सकते हो, और Performance अच्छा करने के लिए आप बंडल साइज़ डिक्रीज़ कर सकते हो, उसके लिए चंकिंग कर सकते हो, डायनेमिक इंपोर्ट कर सकते हो, और भी चीज़ें हैं, लेज़ी लोडिंग, सस्पेंस, ठीक है, एंड वेब पैक लेवल पे और Optimization कर सकते हो। लोड एस वगैरह जैसे लाइब्रेरीज़ को अगर आप रिमूव कर दो तो उससे साइज़ बहुत कम होता है, बंडल साइज़, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। वेब पैक एनालाइज़र वगैरह यूज़ कर सकते हो। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें Performance के अंदर आती है जिसको आप यूज़ करके Performance अच्छा कर सकते हो। फिर एक क्वेश्चन आपका डीबगिंग से भी आ सकता है कि अगर आपको डीबग करना हो तो आप क्या क्या करोगे। तो Redux का जो आता है डेव टूल्स उसको आप यूज़ कर सकते हो, React का डेव टूल्स यूज़ कर सकते हो, डेव टूल्स गूगल क्रोम का यूज़ कर सकते हो डिबगिंग के लिए, सेंट्री डॉट आई ओ है, बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं जिसके बारे में आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हो। सो, जो आपने लास्ट प्रोजेक्ट किया होगा उसके बारे में आपको, अगर उसमें ज़रूरी नहीं है कि आपका राज लास्ट प्रोजेक्ट, बट कोई एक ऐसा प्रोजेक्ट होगा जो उनको इंटरेस्टिंग लगा तो उस पर कुछ वो बहुत डिटेल्ड में एक्सप्लेन कर, मतलब एक्सप्लेनेशन होगा, वो डिटेल में क्वेश्चन पूछेंगे कि आपने कैसे किया, आपने कैसे प्रॉब्लम सॉल्व किया, कैसे हैंडल किया, कुछ भी रिलेटेड वेब सॉकेट वगैरह अगर यूज़ किया है तो क्यों किया, सारे आपको डिटेल होना चाहिए। तो ये सारे राउंड मतलब वर्बल होता है, इसमें आपको मतलब डिस्कशन नहीं होता, ओपन डिस्कशन जिसमें वो आपसे काउंटर क्वेश्चन करेंगे, उसके अराउंड ही क्वेश्चन रहेगा। फिर लास्ट में एक होता है कि शायद वो कुछ कोड लिखवा दे, जैसे कि रिडक्स थंक का मिडल वेयर फंक्शन लिख दो आप, ठीक है, मिडल वेयर जो काम करता है, तो ऐसे हो सकता है, हो सकता है कोई पॉली फिल आपको लिखने को कह दे। तो इसी के अराउंड आपका जो मेनली इंटरव्यू का क्वेश्चंस होते हैं होते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। अगर आपको कोई डाउट हो तो हमें कमेंट जरूर करना। इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। बाय।